हरे कृष्ण मित्रों, जय श्री राम, जय माता दी। मित्रों, आज मैं आपको साल 2020 के दशहरा पर्व के बारे में बताने आया हूं। दशहरा पर्व यह विशेष विजयदशमी का महान उत्सव की जो परंपरा पौराणिक काल से चलती आ रही है। शुरुआत में माँ दुर्गा ने महिषासुर नाम के राक्षस का वध किया था। नौ दिन तक युद्ध चला था, माता ने नौ दिन तक लड़ाई लड़ी थी। इसके बाद अंत में महिषासुर का मर्दन, उसका वध किया था। इसके कारण से दशहरा मनाया जाता है। इसके बाद प्रभु श्री राम ने माता सीता की रक्षा के लिए, जिस प्रकार रावण ने माता सीता का अपहरण कर लिया था, माता सीता को लंका से छुड़ा करके लाए, लंका के रावण के ऊपर विजय प्राप्त किया। रावण के साथ साथ उसके एक लाख पुत्र और सवा लाख नाती सबका वध किया। प्रभु श्री राम ने देवी का सम्मान, देवी की सम्मान की रक्षा के लिए प्रभु श्री राम ने रावण का वध किया, उसके सभी राक्षस, राक्षसी सेना को वध किया। इसलिए मित्रों, यह जो दशहरा पर्व है यह बहुत महत्वपूर्ण है। इसमें आ, महिलाओं का, देवियों का सम्मान करने का विशेष महत्वपूर्ण उत्सव है। इसके साथ ही साथ साल 2020 का यह दशहरा पर्व जो है यह इसलिए भी ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाता है कि इसी वर्ष से अयोध्या नगरी में प्रभु श्री राम का राम मंदिर का निर्माण शुरू हुआ है। निर्विघ्नतापूर्वक राम मंदिर का निर्माण हो, इसके लिए घर में अपना विजयादशमी के दिन 25 अक्टूबर को पांच दीपक जलाएं। मित्रों, नौमी सात बजकर इकतालीस मिनट सुबह समाप्त हो जा रही है 25 अक्टूबर को। इसके बाद दशमी तिथि लग जा रही है और इसी दिन दशहरा है। इसलिए दशहरा के पावन अवसर पर अपने घर में जो नौ दिवस से आप नवरात्रि का पाठ कर रहे हैं, जो घर में छेत्री और जई बोए हैं, उसकी विधि विशेष विशेष रूप से पूजन करके और अपने अपने कान के ऊपर चढ़ा करके माँ दुर्गा को प्रणाम करें। अपने घर के कन्याओं का प्रणाम करके उनको आशीर्वाद लें। घर में पकवान बनाएं, प्रभु श्री राम और माँ दुर्गा की विशेष पूजा करें और दशहरा पर्व को धूमधाम से मनाएं। यही शुभकामनाओं के साथ मैं आपका आध्यात्मिक मित्र Acharya Shailesh Tiwary.